हे गाइस अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel ZumzumWorld। तो कैसे हैं आप लोग सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की दुआओं से माशाल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ पर मैंने मतलब सुबह का टाइम है, नाश्ता मैंने कर लिया है और नाश्ते में क्या किया है वो मैं आपको दिखा दूँगी। <laughs> तो खैर लाइटिंग वगैरह तो मैंने छोड़ दी है, लेकिन आज मैं सबसे इम्पोर्टेंट काम करने जा रही हूँ। एक्चुअली थोड़ी सी मुझसे गलतियाँ हो गई हैं। गलतियाँ क्या, मेरी मजबूरियाँ समझ लीजिए। पहले तो पड़ोस में लड़ाई हो रही है तो मैं ज़रा खिड़कियाँ बंद कर दूँ। हाँ, तो मैं ये कह रही थी कि मेरी कुछ गलती समझ लीजिए या मेरी मजबूरी समझ लीजिए, वो ये कि इनके जो अलमारी है ना, मैं आपको अलमारी की हालत दिखाती हूँ। <laughs> ये कभी ऐसी तो ना थी। <laughs> तो ये मतलब बहुत ज़्यादा मैस हो गया और ये काफ़ी दिनों से है और मैं काफ़ी दिनों से सोच रही हूँ इसे सेट करने की। अच्छा, जो लोग मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें पता है कि मैं कितना अच्छे से इसको रखती थी, लेकिन काफ़ी दिन हो गए, काफ़ी दिन हो गए, आ, मैं इसे सही नहीं कर पा रही हूँ। बिज़ी स्केड्यूल, रोज़ vlogging, सब कुछ आप लोगों को पता है। तो आ, मुझे मतलब मैं सोचती थी करूँगी करूँगी, लेकिन मेरा थोड़ा सा ज़मीर जागा, इसलिए कल मैंने देखा, मैं ना बिग बॉस देख रही थी और मैं अंदर आई, मैंने कहा शायद ये सो गया, आके देखा तो वो ना अपने कपड़े प्रेस कर रहे थे। तो है मेरे दिल को कितना बुरा लगा <laughs> कि मतलब मैंने कभी उन्हें कुछ नहीं करने दिया और आज देखो वो अपने कपड़े, वो कुछ कहते नहीं। मैंने आप लोग को बताया उनकी बहुत अच्छी आदत है, वो कुछ नहीं कहते। तो इंतज़ार किया होगा बहुत देर, <laughs> नहीं अब इतना मैस है तो मैंने सोचा होगा क्या बोलूँ, ये भी बिज़ी रहती है, बीमार भी है, तो फिर इस वजह से उन्होंने कुछ नहीं कहा, खुद ही कपड़े प्रेस कर रहे थे। और पता किया भी क्या, ये सारी जीन्स ये ये जो आपको दिख रही है ना, ये वाली, ये ये जीन्सें उन्होंने प्रेस किए हैं, छः सात जीन्सें हैं, तो ये सब उन्हें उन्होंने प्रेस किया। और मैंने रात को ही सोच लिया था कि मैं सुबह उठ के सबसे पहले यही प्रेस करूँगी। अच्छा नहीं लगता ना फिर, मतलब ऐसा काम या ऐसा कुछ भी किस काम का जो कि है उनको करना पड़ रहा है। नहीं, मुझे तो बहुत ज़्यादा दुख लगा। और मैंने भी क्या किया, अभी मुझे कुछ घर का सामान मंगाना था तो उनको व्हाट्सअप किया मैंने, तो व्हाट्सअप में मैंने अपनी मतलब लिस्ट लिख दी थी। अच्छा, मैं यहाँ स्क्रीनशॉट लगा दूँगी, अलग देख लेना। और उसमें फिर मैंने अपनी गलती अपोलोजाइज़ भी की, वो भी व्हाट्सएप पे इसलिए करनी पड़ी क्योंकि हम लोग वैसे बहुत कम बात करते हैं, मतलब आ, मैं ज़्यादा करती हूँ, वो तो सुनते रहते हैं। तो फिर मैंने सोचा चलो पढ़ लेंगे, वैसे तो शायद सुनते भी हैं या नहीं, सर के ऊपर से <laughs> निकल जाता है, लेकिन पढ़ तो लेंगे लिस्ट के साथ। तो फिर मैंने सॉरी तो बोल दिया और मैंने ये अहद किया है कि आइंदा उनको शिकायत का मौका नहीं दूँगी, भले ही दस काम छोड़ूँ, भले ही vlogging थोड़ी इधर उधर हो ना जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप लोगों को पता है मेरी प्रायोरिटी मेरा परिवार है, तो बस अब मैं उनका काम करूँगी और बस आज यही करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो चलिए मेरे साथ, चलिए काम शुरू करते हैं। आप क्या कर रही हो?
हम्म। ये जीन्स प्रेस करी है बाबूजी ने। तो बस जी, अब मैं फटाफट से इनकी अलमारी करूँगी खाली और कपड़े भी तो माशाल्लाह इतने सारे हैं कि बंदा निपटाए भी तो कब तक निपटाए। लेकिन खैर मैं आपको बता दूँ कि ये एक दिन का काम नहीं है, इसमें मुझे काफ़ी दिन लग जाएँगे। बट मेन मेन चीज़ें मैं करके रख सकती हूँ क्योंकि जीन्स तो चलो ठीक है काउंटेबल है, लेकिन इनकी शर्ट्स और टी शर्ट वगैरह तो अनकाउंटेबल है। लेकिन मैंने कुछ डिसाइड किया है कि ये जो हाफ़ टी शर्ट है, ये इनका बहिर खाता है <laughs> जिसमें ये अपना सब कुछ डिटेल लिखते हैं, घर की भी जो होते हैं you know expenses और बाहर का भी जो आ रहा है जा रहा है, सब मतलब आप समझ गए होंगे बहिर खाते का मतलब। तो बस वो सब इसमें लिखते रहते हैं, हमें इसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। एक डायरी थी तो उसको कई बार मैंने मतलब पढ़ा भी है, लेकिन उसमें भी ऐसा कुछ ख़ास नहीं है। आ, मुझे अच्छा लगता है आ, ये भी इनके कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो रखे हुए हैं, गाड़ी वाड़ी के ही रहते हैं। तो मैं ये बता रही थी मुझे अच्छा लगता है इनको सुनना, लेकिन वो शायद मेरे नसीब में है नहीं, क्योंकि बंदा टॉकेटिव ही नहीं है। और यहाँ पर बीच बीच में बच्चे परेशान करते हैं, उनको फ़ोन चाहिए, फ़ोन में कोई भी दिक्कत हो जाए तो फिर वो बार बार आती है लिबा। अच्छा मुझे लिबा से याद आया कि कुछ मतलब कुछ नहीं, एक ही है शायद वो मोहतरमा, वो मेरे बच्चों के पीछे पड़ी हुई है भाई। वो हमेशा ही कहती है अब शुरू हो गया लिबानामा। अरे भाई मेरे व्लॉग्स में आपको मैं, मेरे बच्चे, मेरा परिवार यही सब दिखेगा, और क्या मैं आपको दिखाऊंगी। यही इम्पॉर्टेंट है और यही ज़रूरी है और बस यही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो बस यहाँ पर मैंने सब फैला लिया है, सारा सामान पड़ा हुआ है, आप लोग देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा मेस है। और इस मेस को कभी कभार ऐसा लगता है ना, पहले जब हम छोटे थे तो एक सीरियल आता था, हॉलीवुड का था वो, जीनी था, तो वो जीनी सारे काम कर देती थी ना, तो मुझे ऐसा लगता है काश मेरे पास भी कोई जीनी होती तो वो सारे काम कर देती है। खैर मेरे पास ऐसी कोई जीनी नहीं है, मेरे पास ये है। और मैं कुछ बोलूँगी तो आप कहोगे क्या आप ऐसे बोल रहे हो, तो ये मेरा काम कम करने के लिए नहीं, ये मेरा काम बढ़ाने के लिए और है। तो फ़िलहाल तो अभी मैडम थोड़ी सेटल है, फ़ोन में लगी हुई है, तो फटाफट से अब मैं शुरू कर देती हूँ। तो बस जी अब मैंने अपना काम शुरू कर दिया है और मैंने पहले से थोड़ी सी प्लानिंग कर रही थी कि मैं क्या, कहाँ से शुरुआत करूँ, क्या करूँ। तो फिर मुझे लगा कि कुछ जीन्सें इन्होंने कर दी थी, कुछ और अभी बाकी थी, तो मैंने कहा चलो मैं भी निपटा देती हूँ। तो इससे ये रहेगा कि जीन्सें जीन्सें तो मतलब निपट ही जाएंगी, शर्टें तो खैर निपटने वाली हैं नहीं। शर्ट शर्ट कह रही हूँ, सॉरी, शर्ट के लिए मैंने थोड़ा सा ये अंदाज़ा लगाया कि मैं इनको बाहर ही रखूँगी ताकि ये मुझे आते जाते दिखती रहें, क्योंकि अगर मैं इसे दूसरी अलमारी में रख देती हूँ तो फिर वही होता है ना, जो चीज़ें नहीं दिखती तो फिर वो साइड में हो जाती हैं। तो मैं ना इनको बिल्कुल बाहर रखूँगी और सुबह उठते ही मतलब no gym no nothing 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 बस फ्रेश होके ना मैंने मतलब सोचा है कि मैं सबसे पहले तीन शर्ट प्रेस कर दिया करूँगी। तो तीन शर्ट का मैं रोज़ ऐसे रखूँगी तो अल्लाह ने चाहा तो एक ना एक दिन तो मुझे कामयाबी मिल जाएगी। <laughs> ज़्यादा कपड़ा होने भी ना कई बार अजाब ही हो जाता है कि भैया कितने कपड़े प्रेस करें। अब वो सारे ही मैस हो गए, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि इनके इतने सारे कपड़े मैस होते थे। थोड़े बहुत जैसे सूख कर आए, चलो एक बार नहीं हो पाए तो दूसरी बार में कर दिए, दूसरी बार में नहीं हो पाए तो तीसरी बार में कर दिए, बट इतने नहीं होते थे। लेकिन इस बार तो सारे ही ख़राब हो चुके हैं। एक कपड़ा आप लोगों ने देखा होगा अलमारी में प्रेस्ड नहीं था, और जो मतलब पाँच छः जीन्सें थी वो इन्होंने रात में ख़ुद ही की थी। तो बस फिर सारा काम मुझे ही करना था, तो मैंने सोचा मैं करूँ तरतीब से। और यहाँ पर मैंने ना तय कर दी जीन्स, लेकिन मैं देख रही थी इनकी थोड़ी छोटी है, तो मैं उसको कॉपी कर कर के टीप टाप के <laughs> मैं भी करने की कोशिश कर रही हूँ। तो मुझे थोड़ा सा कपड़ों में ना तय वगैरह करने में होता ही है, मतलब मुझे इतनी ज़्यादा अच्छे से आती भी नहीं है, और प्रेस भी मैं इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं कर पाती, लेकिन मैं जैसे भी करती हूँ इन्हें पसंद आती है। मतलब कभी ऐसा पसंद आती भी है या नहीं ये भी नहीं पता, मतलब शिकायत कभी नहीं करी कि ऐसा कर दिया। लेकिन फिर मैंने ना इन्हें देखा कि इनका मैंने एक आध कपड़ा देखा प्रेस किया हुआ, तो मुझे ऐसा एहसास हुआ कि इनसे तो मैं बहुत अच्छी कर लेती कि ये तो और बुरी करते हैं। <laughs> तो अपने आप को ही मतलब खुश कर लेते हैं चीज़ें कुछ कुछ ऐसे देख देख के, तो ऐसे ही काम चल जाता है और ऐसे ही लाइफ भी चल जाती है। लाइफ ऐसी ही है, <laughs> इंजॉय करनी चाहिए और अल्लाह जो दिन दिखाया वो बेहतर है। अच्छा, मेरे पास कमेंट आ रहा था अभी लास्ट वीडियो में कि आपने ना आपको देख के ऐसा लगता है कि घर में रह के भी vlogging की जा सकती है। मेरा बड़ा मन होता है कि मैं भी vlogging करूँ, लेकिन पहले मैं ये सोचती थी कि आ, मतलब घर में रह के vlogging नहीं होगी, लेकिन आपको देख के लगता है कि हो सकती है। तो मैंने उनको कमेंट में जवाब दे दिया। तो मैं यहाँ भी मेंशन करना चाहूँगी कि आपकी नीयत साफ़ होनी चाहिए, आपके अंदर हिम्मत होनी चाहिए, ताकत होनी चाहिए और अल्लाह का साथ होना चाहिए, सब कुछ हो जाता है। अल्लाह ही सब कुछ कराने वाला है, बंदे के हाथ में कुछ भी नहीं है, बस मेहनत करना बंदे के हाथ में है, वो हम कर रहे हैं। क्या खा रही हो? चौकी खा रही हो? किससे मांगी थी आपने? हाँ, कस्टमर से मांगी थी है ना? आप किससे मांगी थी आपने? हाँ, चॉकलेट खा रही हो, कोई नहीं खाता ऐसे चॉकलेट। कितनी गंदी लड़की है। लो, आ! मेरा पैर जल गया, मेरा पैर जल गया, मेरा पैर जल गया, इससे मेरा पैर जल गया, मेरा पैर ऐसे लग गया। हाँ हाँ जी, तो अब आप बताइए कि आपने क्यों मांगी किसी से चॉकलेट? चॉकलेट खाओ? ओ, ये तो कह रही चॉकलेट खाओ। ये कितनी गंदी लड़की है, इसको कितनी चीज़ें खिलाते हैं लेकिन फिर भी ये लोगों से मांगती है, है ना? हाँ, इधर देखो, इधर देखो, गंदी। हाय करो।
तो बस जी यहाँ पर कुछ कुछ मतलब कुछ कुछ क्या जीन्सें तो खैर सारी हो गई हैं, एक काम कंप्लीट हुआ और फिर मुझे खाना भी बनाना था ना, तो फिर मैंने कहा चलो मैं खाना भी बना देती हूँ। और खाना जो बनाना है वो मतलब थोड़ा सा देर में बनेगा, तो फिर आप जल्दी से उसे चढ़ा देते हैं तो फिर वो बनती रहेगी। फिर आगे और भी बहुत सारे काम है, आपको पता है घर में तो काम होते ही रहते हैं। तो यहाँ मैं ये दिखा रही हूँ कि अभी मैंने थोड़े थोड़े से इनके सर्दियों के कपड़े निकाले हैं, जैसे जैकेट निकाली है, इनर्स वगैरह निकाले हैं, एक लोअर टी शर्ट रख दिया है फुल स्लीव का कि ये पहनते हैं नाइट में। और यहाँ पर ये है स्वापी, आप लोग अगर यूपी से हैं तो आप लोगों को पता होगा और नहीं है तो मैं बता देती हूँ कि यूपी के लोग स्वापी ज़रूर लेते हैं, ये भी लेते हैं, पापा भी लेते हैं, तो हमेशा हमारे घर में होती ही हैं। गर्मियों में भी लेते हैं, सर्दियों में भी ज़रूरत पड़ जाती है सरवर पे बांधने के लिए। तो जब मेरी शादी हुई थी तब मैं देखती थी तो मुझे थोड़ा अजीब लगता था, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं लगता, मुझे पता है ये यहाँ का पहनावा है, तो फिर ठीक है। अब ये यहाँ मैं आ गई थी खाना बनाने के लिए और इसे देख के आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। मैंने दही जमाया हुआ था और बड़ी मेहनत से वो दही जमाया था, मैं ही जानती हूँ मैंने उसे कैसे कैसे करके जमाया था और कैसे कैसे खट्टा किया था, क्योंकि मुझे बनानी थी कढ़ी। मुझे कढ़ी पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा पसंद है, तो बस मुझे कढ़ी बनानी थी, तो मैंने उसके लिए दही मतलब अच्छे से खट्टा किया, धूप में रख रख के बाहर बालकनी में। और यहाँ मैं पकौड़ों की तैयारी कर रही हूँ, तो बस मैंने हल्दी, नमक और थोड़ी सी प्याज और जो मैंने इसमें कढ़ी में मसाला डाला है ना पीस पास के, वो भी मैंने थोड़ा सा पकौड़ियों में डाल लिया है। इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और कढ़ी की मैं आपको रेसिपी नहीं दे रही हूँ, मैं किसी भी चीज़ की आज रेसिपी नहीं दूँगी क्योंकि ये रेसिपी व्लॉग <laughs> नहीं है। कई बार होता है ना कि नहीं होता बंदे का मन, तो मैंने कोई ज़्यादा ख़ास शूट भी नहीं किया और मैंने आपको कई बार कढ़ी की रेसिपी दे दी है। ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि बार बार एक ही चीज़ करो तो थोड़ा सा बोर भी हो जाता है ना, कि मुझे भी नहीं अच्छा लगता, फिर देखने वालों की तो खैर बात ही अलग है, तो इसलिए फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करी। अब मुझे पता है कि आप लोग पूछेंगे अभी कौन से व्लॉग में, तो वो थोड़ा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आप देख लो, मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने अलग से नहीं डाली है, मैंने किसी व्लॉग में आप लोग के साथ शेयर किया। तो बस यहाँ पर मेरे गर्मा गर्म पकौड़े भी बन के तैयार हो गए और कढ़ी के साथ मैं बनाऊँगी चावल। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ये बड़ा डेडली कॉम्बिनेशन हो जाता है। तो बस अब जल्दी से पकौड़े में डाल दूँगी कढ़ी में। लेकिन हाँ, मैंने ना एक काम किया है, कढ़ी मैंने फीकी बनाई है, क्योंकि अब आप सोचे होंगे कि ये तो बहुत ज़्यादा मतलब कम हो गई है, लेकिन ये थोड़ी पकी भी तो है ना अभी, ऐसा तो नहीं है ना कि जैसे ये पकी नहीं है, तो इसे मैंने पकाया भी बहुत ज़्यादा है। और उसके अलावा मैंने फीकी ये इसलिए बनाई थी क्योंकि मुझे निकालनी थी ये मम्मी के लिए, तो क्योंकि मम्मी कुछ भी खा लेती है ना तो मुझे अच्छा लगता है, और कढ़ी ना मम्मी को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए मैंने सोचा मैं मम्मी के लिए निकालूँ। तो ये मैंने मम्मी के लिए अलग निकाल ली है। पकोड़े भी मैंने मम्मी के लिए अलग ही बनाए हैं, बिल्कुल फीके पहले बनाए थे, फिर उसके बाद उसमें सब मिर्च वगैरह डाली थी। और कढ़ी भी मैंने बिल्कुल फीकी बनाई थी, अब उसके बाद इसमें तड़का वड़का डालूँगी मिर्च का। तो हालांकि टेस्ट में थोड़ा सा वो हो जाता है ऊपर नीचे, जब जैसे एक पहले मिर्च डालने में और एक बाद में मिर्च डालने में थोड़ा सा फ़र्क होता है, बट कोई बात नहीं, दिलों में प्यार ज़्यादा होना चाहिए, फ़र्क थोड़ा सा चल जाता है।
चलिए जी तो यहाँ मेरा खाना बन के हो गया है रेडी और आज के व्लॉग में इतना ही। आप लोगों को व्लॉग पसंद आए तो ढेर सारा लाइक कर देना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर देना, कोई गलती हो गई तो उसे माफ़ कर देना। और यहाँ मैं निकाल रही हूँ सबसे पहले बच्चों के लिए खाना, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा हल्ला मचा रहे थे। बच्चों के पापा भी आने ही वाले हैं और इन लोगों की आपस की बात आप लोग खुद ही सुन लेना, क्योंकि मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है कि आप लोग इनकी बात भी सुनो और आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। रही हैं ये।
चलो चप्पल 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 पहनो चप्पल दो।
ओहो।
आप क्या कर रही थी नीचे?
आज सुबह से बड़े परेशान हुए हैं हम।
नीचे क्या कर रही थी?
ये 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 फ्रॉक इसे इतनी पसंद है, जहाँ मिल जाती है, जो कपड़े पहन रखे हैं उन्हीं के ऊपर पहन लेती है।
पापा जी कबूतर पापा कबूतर।
बैठा है?
हाँ बैठा है।
चलो आ जाओ,
डर के मारे बैठ गया।
अंदर आ जाओ भाई। रुको मैं दस ट्यूशन का टाइम हो गया।
हो गया।
हम्म सुबह से परेशान हो गए आज हम, पानी वो तोड़ गए सुबह ही। अब जाके बेचारे, मैंने तो शर्म के मारे कुछ कहा ही नहीं, हर बार पापा ही करते लगे रहते हैं घंटों घंटों। वो पापा क्या हो गया, क्या हुआ?
मुझे बाहर जाने तो मम्मी जाएगी।
हाँ ये बात है, ये आज का पता बहुत उछलने लगी है बाहर, इसके पैर ना हवा में उड़ जाते हैं, मुझे लगता है कहीं गिर ही ना जाए।
तो मम्मा जी इतनी देर से करी चल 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 गई तो मैंने सोचा गई।
नहीं सही किया है, अगर नीचे गिरने के लिए मारा है तो सही मारा है, हड्डी भी नहीं मिलेंगी इसकी अगर ये नीचे गिर।